ओने से चलिए गूड आफरनून और आज ही एकलास शुरू करते हैं गूड आफरनून जो जो प्रेजन्ट है ओनलाइन में मोनिका अश्वनी, जस्वीर, अकाश, तान्या, शिवंगी यह आटिकल्स कौन से डेट के हैं सर डेट तो यह आप समझेजे कल के हैं 8 एपरिल के हैं हिंदू न्यूस पेपर के इसलिए करण डिफियर्स लगातार न्यूस पेपर वगड़र से खुद पढ़ते रही है ताकि आपको पता लगता रहे है तो यह न्यूस यह आर्टिकल कलकर है लेकिन यह इंसिडेंट जो है थोड़ा दो पुलाना है मार्च में हुआ था तो दिलिया करण डफियर्स शुरू करते हैं इंसिडेंट हुआ था यूएस में कि वहां पर एक ब्रिज था ब्रिज मतला पुल कीए वो एक शिप की टगराने से गिरी गया हुआ तो एक शहर है वहां पर बाल्टी मोर नाम की जगह है वहां पर एक आपका ब्रिज बना वादा इसका नाम था फ्रांसेस स्कॉट फ्रांसेस स्कॉट की ब्रिज ठीक है 26 मार्च को एक शिप्टी शिप का नाम मर्टेंट शिप्टी जो कंटेनर ले जाती जिसका नाम था डाली ठीक है वह इस ब्रिज से टकरा गया और यह ब्रिज टूड़ गया तो यह इंसिडेंट हुआ था यह में इंसिडेंट हुआ था यूएस में और इस ब्रिच के टूटने के विए से कुछ हाथसा भी हुआ साथ-ाथ लोंग ब्रिच के उपर होईंगे वर्कर्स थें जो काम कर रहे थें वो मर गए नीचे नदी है और जो एस चुरी जो एस चुरी है मतलब वह पर सिय का मतलब प्राइब कि एक तो एस तो एस चुरी टाइप की में साथ लोंग गिरें मर गए तो ये मतलब ये news बनी फिर US के president ने थोड़ा सा इसके बारे में बोला तो यही news थी news क्याती कि 26 March को एक ship था डाली Baltimore City है यूएस में उसमें आप मैप पे देखोगे तो ये है Baltimore ठीक है तो यहाँ पे अब इसके इसे इसे अंदर याती है Baltimore शहर का नाम या पोर्ट है Baltimore पोर्ट है तो यह है का यह यूएस का इस पोस्ट है और यह वाला यूएस का देखोगे तो यह इस पोस्ट होता है तो यूएस के इस पोस्ट पर आप देखोगे तो बार्टी मोर पोर्ट आपको यूएस के इस पोस्ट पर मिलेगा तो यहाँ पर यहाँ पर कि पोर्ट में शिप्ट जाती रहती होंगी ठीक है और वा अनलोड करके वापस आती है या फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट करती है जो ठीक है तो एक कंटेनर शिप्ट होती है कंटेनर शिप्ट आप कि जैसे यह कि अच्थ कि अ कि अधिए कि अधिए कि वाभ कि अध़ कि अधिए यह देखिए यह इसे रिट होगा था यह जो आपको दिख रहा है यह ऐसे ब्रिज था इसका नाम था फ्रांसिस स्कॉर्ट की ब्रिज और यह शिप्ती शिप्ता नाम था डाली ठीक है तो यह जाके इससे टक्रा गई और यह ब्रिज क्लापस होका यह टूप गया यह आपर नों परादा भी होगा ठीक है यह नूस मतला कुरानी होगी ज़स दिन की होगी अब तो इसमें क्या हुआ दा कि यह बाल्टी मोर्ट पोर्ट को शिप्त जाती होएंगी अंदर बाहर आती यह इंदिक यह कंटेनर लोड करती होँगी औ लेके निकल रही थी निकल रही थी वहां से बाल्टिमेर पोर्ट से तो इसका इंजिन वगार उसको चला रहा था उनका कंट्रोल उसको उपर से खतम हो गया लूस कर दिया उनका अपना कंट्रोल और शिप जो है वह मतलब बेना किसी डिरेक्शन के इजा उसर भागने लगी जा कि इस ब्रिश से टक्रागी तो इस ब्रिश से टक्राने से पहले उनलोंगों ने वहां के जो U.S. अथर्टीस थी पोर्ट वाले के लोंग थे पोर्ट अठोटीस थी सब को इनफॉर्म कर दिया था सिगनल दे दिया था कि शिप हमाई कंट्रोल में नहीं है और ये जा कि औरानी को से टकरा जाए कि तो इस चीछ induce कि लिए ऐ सुनोंने पहले से बोल दिया तो इस खाली किद्ध लिए आ था खाली क्राइन मचें अब सब्सक्राइन कहीं पार्वज पास करती रहता हैं तो कुछ minha बास कहले होओध अधरवाइस ज्यादा लोग मरते हैं तो ये इंसिदेंट अपुरा शिप का नाम ता डाली ब्रिच का नाम था फ्रांसिस कोट की ब्रिच और शेहर का वाल्टीमोर इस्ट कोस्ट में था यूएस के इस कोस्ट में था तो ये जो है आपका में ये न्यूस थी ये पूरा मुद करद ये इसका जो शिप का क्रू करूँ था वो सारे खार इंडियन थे जो रही जाती तो उस पॉर्ट का एरिया को जानने के लिए वहां का लोगाल एक आदमी आता है शिप को गायडि करने के लिए शिप को चलाने के लिए थोड़ी देर के लिए जो पोर्ट से निकालके तो बिल्कुल पोर्ट के बाहर से आंदर लाके शिप को खड़ी कर देगा तो उसलिए उनको पाइलेट गोलते हैं तो दो ऐसे पाइलेट भी थे और किस क्रू थे शिप के ठीक है जो कि इंडियन थे और दो पाइलेट थे वो यूएस थे तो उन सब को अभी पकड़ तो नही अब खड़ा वने में वापस खड़ा करने में इसको टाइम लगेगा ठीक है बाच्यवठ लगेगा प्लस यह जो शिप टग्राने का यह जो कंटेनर देख रहा एक एकट इंडियर कई गिर घिंए यह गिरक है यह जो रास्ता था ऐस्टूरी थी ठीक है तो तृग ती उसम गया है तो समय ट्राफिक हो गया है क्यों क्यों और यहे चाहिभ है बिल्किल ने बå Has also और आनेको ऊछिप अई-जैंगी उनसे वह टक्राईंगे तो वह दिक्कात हो रहे है में मजात्व seem जब अभी बन पड़ा एक काम, ठीक है, और ब्रिज भी कोलाप्स होने से या फिर इंसिडेंट के होने से क्या फरक पड़ेगा, ठीक है, अभी बन पड़ेगा आपके, पूर्ट के उपर या फिर बाल्टिमोर पूर्ट के उपर या उएस इंपोर्ट एक्सपोर्ट के उपर क्या फरक पड़ेगा, तो उसको देख लेता है, ठीक है, ये पूरा इंसिडेंट था, 26 मार्च को हुआ था, और इसमें क्या है, अब क्या क्या फर्क पड़ सकता है, ठीक है, तो पहली बाद तो ये पूर्ट रुख गया है, ठीक है, ये वालो जो बाल्टिमोर, ये युएस का इस पोस्ट है, और ये ये युएस का वेस्ट पोस्ट है, तो फर्क क्या पड़ेगा, जो इस पोस्ट पर बाल्टिमोर पोर्ट है, इ ये जो था ये यूएस-का नाइंथ लार्जस्ट पोर्ट था ठीक है नाइंथ लार्जस यूएस फोर्ट नहीं है यह इसमी नाइंध लार्जस पोर्ट है और यूएस का बहुत सारा इंडरनाशनल ट्रेट यहीं से बुझारता तो अब इसके बंद ने के कुछ impact है कि मतलब परिणाम है कुछ इब एक शौट आप में क्या है कि जो भी एसा कुछ एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर रहे हैं जो कि इस पौट से मुझए गुजरना था ठीक है अब उनको अपना उन्हिंट करने में या भेजने में ज्यादा ताइन लगे अब उनको ज्यादा टेंड होगेगा अब तुरा उनको नहीं मिले गई तो ऐसी चीजे युएस में होगी है ऐसी चीजे इंडिया में भी हो सकती है ठीक है तो इसलिए ये मदब करेंट फिर इंपोर्टन्ट है क्योंकि इस तरह की चीजे अगर पोर्ट बंद हो जाता है तो लोगों का एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने में एक्सपोर्ट इंपोर्ट लाने और कुछ समान भेजने में डिले होता है और जब डिले होता है तो क्या होता है उस चीज का पैसा ज्यादा लगता है ठीक है आप जो चीज मंगा रहे हो ठीक है अगर वो आज मिल जा रही है त इसकंद लिए क्योंकि वो तुरंट अवलेबल आपके पास है। तुरंट भलेबल नहीं है, तो कुछ डिले के बाद मिलेगी, तो फिर महेंगा मिलेगा. क्यों?" थ्यूंकि आप जो इस पौर्ट पे वेश सकते दे ठी का है वो इस पॉर्ट पर नहीं बेज़ेंगे यू यूएस के इसंसना किसी दूसरे पोर्ट पिज़ेंगे और फिर वहां से यह warto ए यूएस के किसी दी ही जाएगा जो कि पहले बाल्टी मोर्स से ज़धा पास थी लेकिन आप सबस्वेश जैसे है कि यहां पर यहां पर कोई शिटी है जो यहां निशे साउथ में कोई इस वे डिले से ङो रहे है ठीक है सवान भेजने में इह सम्मान भेजने में outfits इनको शैह्रों में ऐस्टार से पीष बेंस के punam करने में टां भान उनको पर एक्षपोर्ट एंपोर्ट करने में यहां तो यह पह तो इएप अफर्डाया है दीutral तुसरा जो आपको लॉंग की शॉर्ट टाम है कि इसके सासा कुछ और भी चीज़ें हो रही थी यह अगर आप वर्ल्ल का मैप जो है रेट सी मालूम है आप लोगों को रेट सी कहां पर है इसकी में मैं अंधाय मैं यह आप देखें यह आपका आपका लिए जो आपका इसकी आपका देखेंगे नहीं है इहां पर आपका स्वेस कनाल है यहां से इंडिया है मंदूर से इंडिया है इंडिया से कोई समान बेजा जाना है तो यह से जाएगा वह रेट सीं से होता हुआ वो रेट सी से हुता हो इधर से जाएगा स्विस कनाल से बिज़ेगा यहां मेरिटेरियन सी है फिर इसका इत्लांटिकोशन है और अपर यूएस जाएगा यह रूट होना था ठीक है लेकिन यहां पर क्या हो रहा है इस रेट सी में अलग से प्रॉब्लम है आपने सुना है इस इसराइल और हमास की बार चल रही है उसमें हमास का सपोर्ट करने के लिए येमिन में कुछ टेर्रिस्ट है जिनका नाम है हाउदीव यहां से आने जाने जाने जानी शिप के उपर अटैक कर रहे हैं तो अब लोग यहां रेट सी से भी शिप नहीं भेज रहे हैं तो आप अगर इस फोसे इंडिया कुछ बेजना है तो पहले वह सब्सक्राइब लेकिन रेट सी में पहली से प्रॉलम थी ठीके रेट सी में पहली से प्रॉल्म थी यहां पर पारेट्स या हाटेक करतें तो इस घुप बेजना ऐसिए अब इस ज्रूश्त कोस्त पे भी बहुत लेकिन उसके बदले में उनका कहा का ट्राफिक बढ़ता जा रहा है उनके वेस्ट कोस्ट का क्योंकि वेस्ट कोस्ट से कशवान बेजता है तो बीच में रेट सी नहीं आता है तुलिशृ यहां से और यहां से त्रहर यहां double the Pratanda हूए थीद पर यहां से फ्यूंगे तो पस्कार के बाद आपका साउ चाइन श्यृसा जाने सी से बेफ बेंगो और फिर इंडिया ठीक है वर्लम उठाके देखिएगा एटलस जो है आपके पास तो यह लॉंट अब इंपक्त है कि इस्ट कोस्ट से उनका पहले से ही इस्ट कोस्ट पे धंदा चौपट था उनका अब इस्ट कोस्ट का इसी बन दो गया अब वह वे यूस थी और यूस के कुछ एफेक्ट थें कॉंसी कोइंस थें जो मैंने बता दी है यह क्यों पैदा हुए क्योंकि कुछ इंडियन क्रू ने जो डैली शिप के उपढ़ था उसका कंट्रोल लूस करके और एक ब्रिज में टकरा दिया जो इससे ब्रिज पुरा टूट गया ब्रिज के टूटने से पोर्ट बंद हो गया है तो यह आप लोगों को समझ में आया जित्ते भी ओनलाइन स्टुएंट्स हो मोनिका जस्वीर, आकाश, तान्या, शिवांगी, रिशब, अजय, काजल, प्रदीब, दिनेश, रजोरिया, ठीक है, नरेंद, अनमोल, इसमझ मे है, आप लोगों करें, ठीक है, चलिए फिर दूसरी न्यूस पढ़ते हैं, दूसरी जो न्यूस है, वो आच्छे में करण डफिया नहीं है, बस खाली यह है, क्योंकि यह शिप किसकी थी, शिप एक कंपनी की थी, जो सिंगापूर की है, ठीक है, वो कंपनी सिंगापूर की है, ठीक है, तो इता आपको जानने की जरुबत नहीं, शिप मतलब सिंगापूर की किसी कंपनी की थी, और इंडिया की में नहीं थी, यूसे की में थी, ठीक है, इंडिया उसे ही merit को हुई आ जारे है इसके लिए जरूरी नहीं है कि वह तो इंडिया की हो या उएसे की हो किसी भी कंट्री के हो सकती है ठीक है ऐसे ही merchant shipping वाले काम करते हैं वो ship खरीड लेते हैं ठीक है Ship को खरीदना Ship को रेजिस्टर करना कठीना काम होता है ठीक है कई चंट्री में सस्ते में ये काम हो जाता है जो हो किष्ट कर लेते हैं और पिर क्रू ने सिंगापूर की कमपनी की शिप थी और उस पर क्रूप पूरा-कपूरा इंडियár और काम क्या खें थी वहुत आपका ब्रॉटम हो मतल scripture करका ले जा जी तो ये तो आपका करया घंड ऑन टार ये आप समी कंड्डुड़क्टर फ़र प्ड़ाया था पहले ये करंड फैर नहीं है ये वह को मे बत बढ़ा आर्टीकल निकला है तो सवी कंडुक्टरश के यह भी मताने हुए कि की संडॉको कि Formula का जो शुम ही बदता कैसे ठीक है इंडिया को इस में कैसे होए को आपको जो याद होगा जूजू करेंट अफिर्स में है रेगुलेर है को जाट होगा कि मैंने विथा कि तीन फिर्सम प्रोजेक्ट है इंडियन गवर्मेंट ने मैंने विदाता है, चिप बनाना हर किसी के बस की बात नहीं है, दुनिया में कुछी कंट्री हैं, साउथ कोरिया, चाइना और ताइवान और USA, जो की चिप बनाती है, बाकी कोई जो आप फोन में, सब जगह जो चिप देखते हो ना, ठीक है, भी, फोन, टीवी, कार, सब जगह जिस जगह आपको जो इलेक्रोनिक चिप दिखती है, सब जगह, वो चिप जो है, वो बनाना, फोन, बनाना असान है, लेकिन फोन में जो चिप लगती है, जिसके दम पे फोन काम करता है, जिसके दम पे लैप्टॉप काम करता है, जिसके दम पे प्रबाइब बने और इंडिया की कोई सब्सक्राइब मतलब आगे निकले तो उसके लिए ही ऐस प्रफ का element होता है ठीक है जो conductor और insulator के बीच में होता है अब conductor के होता है conductor वो होता है जो कि जिसके through या जिससे electricity बिजली आसानी से पास हो सके जैसे आपको copper या iron अगर इनमें बिजली पास हो रही हो और आप छूद हो तो आपको क्रेंड लग जाएगा ठीक है क्यों क्योंकि ये good conductor of electricity है इनसे जो बिजली होती है जो इलेक्ट्रों के थूप पास करती है वो तीजी से पास करती है ठीक है तो ये वो conductor होते हैं और ऐसे ही कुछ material insulator होते हैं जिसे rubber हो गया लकड़ी होगी ठीक है इसमें आग बिजली का से ठीक है ठीक है तो conductor जो है semi conductor जो है वो उनकी प्रॉपर्टीज जो है conductor insulator के बीच में लाई करती है ठीक है जब वो प्योर फॉर्म में होते हैं semiconductor आपसे बड़ा एक्जाम्पिल है आपका silicon ठीक है silicon तो जब semiconductor की सिमि कंड़क्टर की बात करेंगे तो यह silicon की बात करोंगे जैसे silicon है अपने प्योर फॉर्म में देखोंगे कि इसमें कुछ नहीं मिलाएगा तो silicon की प्योर फॉर्म में रहता है तब सिमिक वो electricity का साही conductor नहीं करता है वीग conductor होता है पूर प्योर फॉर्म में लेकिन जब इसमें कुछ इस्पेशल टाइप के सबस्टेंस एड़ कर दियाता है silicon कुछ इस्पेशल टाइप के सबस्टेंस आप आड़ करते हैं को इसकी प्रॉपर्टिस चेंज हो जाएंगी और वो electricity को कंड़क्ट करने लगेगा मतलब electricity को अब electricity या बिजली उसके थुरू पास कर सकती है ठीक है तो डोपेंड को डालने से silicon जैसा semiconductor जो है वो जो पहले वीग conductor होता है वो अच्छा conductor of electricity बन जाएगा तो यही क्या केते हैं अब क्लेप्टॉप में और क्या करते हैं जहां पर भी आप चिप लगाते हो गवाँ तो बिजली का काम होता ही है ना बिजली से तो सब चलता है तो यह सब डालके उनको semi connecoblast को silicon को conductor of electricity बना जाता और इसी से उनके उपार circuit बना जाता है यही टेक्नोजी जैसे circuit बना जाता है दोपन डाल के silicon के उपर उनमें कुछ खास तना की circuit बना जाते हैं कैसे बना जाता है ठीक है कि डोपन को मिला के दिया जाता है silicon में और बड़े-बड़े से स्विकन्डुक्टर से रखा उससे अलग अलग तैप इस बनती आप सब्सें स्विकन्डुक्टर डिवाइसे से विज्चना भी होगा ट्रांजिस्टर होता है इक रिजिस्टर होता है आइसी होता हैं इंटीगेटर चिप्स होती ही और पहुते हैं लेकिन ही चाहिपास ना के मेन है तो यह सब ट्रांजिस्टर वगरा बनाएं डायोड होते हैं ठीक है यह डायोड है रजिस्टर वगरा तो यह सब सब्सक्राइब डिवाइसे आप सिलिकॉन में डोपेंड मिला तो इस तरह की डिवाइसे आपको मिलेंगे और इन सारी डिवाइसे का कुछ ना कुछ अलग-अलग काम होता है जैसे रजिस्टर की अम्माद के रिश्टर काम भी होता है अगर कहीं पर आपको चाहिए की लेक्सिटी कम जाए तो ओ लगा दो इस टाइप को सेभी कर्डेक् अगर का कि वह तुरंट ओन ऑफ हो जाता है अगर करता है एक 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 इलेक्ट्रोनिक स्विच्ट का मतलब होता है कि कंड़क्टर ये तो इसको एक सिगनल मिला तो यह आपको तुरंट काम करना बंद कर देगा इस से इस से लिट्सक्री पास होना बंद हो जाएगा फेस को इलेक्ट्रोनिक स्विच क्यंना काम करता है और यही उलेक्रोनिक स्विच जो होते हैं जिनसे आपके लेट टोफ और आपके 모्टोजी क्या होता है इस वज़ये से कहेता है वोल यह एक काम होता है दूसरा इन यहольפर करना कोई सिगनल आपने ट्रांसिर को बढ़ा दिया ठीक है जैसे आपका फोन आप बात करते हो तो जैसे वहां से सिगनल आ रहा है जहां से बेजा गया जहां से बात हो रही है तो वह जो है उसको आप तर्वा आइस नहीं कि आपके अब यहां से अपको बात करनी एगी है उससे क्याकितने बात हो पाईगी यह वह वहाला सिगनल कर देता है अब्रशाबता है बढ़ा देना थेक है उस सिगनल को बढ़ा देगा तो आपको कि उसी कहास सुन में जिससे आप बात करना चाहरे है इसको अपने फोन लगाया है बाकी सारे सिगनल जो समय हवा में होएंगे वो सारे हड जाएंगे ट्रांजिस्टर उनको कैच ही नहीं करेगा ठीक है कि आपको आले सिगनल को एम्प्लिफाई कर देगा तो यह ट्रांजिस्टर का काम होता है और आपको पुरा कॉंप्लेक्स यह सर्केट्स बनाया जाते है तो आप इस में कहते है हम लों बोलते है चिफ्स को हम लों नहीं में कहते है कि शेफ्स को बनाने वाले उसको टेक्ट्नोजी बोलते है ठीक कि कैसे Silicon जो एक single element होएगा उसमें कैसे Dupant डालके उसको Semiconductor बना जाता है और फिर उस Semiconductor से Semiconductor devices बना जाती है और फिर Semiconductor devices को आपस में कैसे connect करके एक आपका circuit बना दिया जाता है और वो circuit फिर आपके यूस होते हैं वह सर्कुट फिल लगते हैं आपके अलग अलग जगा पर जहां पर उनका जैसा है यूटलाइजेशन होता है तो इस चीज को पूरे को बोलते हैं फेबरीकेशन करने सेमिकंडॉक्टर जिसे सेमिकंडॉक्टर चिप को बनाने वली प्लाइट ऑ को बनाने मैंबाते हैं इसके कि हुए सेंभी विधम्रय ट कर डूरल यग चेश के जुब ये एक सिमी चुजचचरेन एक सिलिकॉण कर फिल पर फिल फिल बॉपं डाला तो यह क्या बन गया सिमी ऑ बनन गया और सीगी शन्द सेय्वं बनन जाई है आप इसमें क्या ठीकला इसमें अलग अलग डिवाइस बना दीगी इसी के पर ट्रांसिस्टर बना दिया गया के पैसिटर बना दिया गया और फिर उनको अलग अलग तरह से तारों से कनेक्ट कर दिया गया और आपका क्या बन के तैयर हो गया सर्कुट पूरा बन के तैयर हो गया तो यह जो है आपका यह इस पूरी टेक्नलोजी को अमनों फैब्रिकेशन टेक्नलोजी बोलते हैं कि इसको कुछ नाइटीज सिफ्टीज से यह शुरू हुआ था अब पचास साथ सालों में यह टेक्नलोजी इंप्रूब होती जाती प्रोग्रम होती जारी है यह फिर कि इवार्फ जारी वार्फ कैसे हो रही है कि पहले यह जो सभी करेक्टर है यह नैनोमीटर में बनते हैं और नैनोमीटर क्या होता है एक नैनोमीटर जो होता है एक नैनोमीटर इक्वाल होता है कि वन बाइब बिलियन बस्ट लब टेंट को दो पावर